नमस्कार, स्वागत है आपका fearless study mantra YouTube channel पे साथियों। BPSC Bihar public service commission ने जो पीआरटी, जो TRE परीक्षा कराई है, नौ दसवीं और ग्यारहवीं बारहवीं परीक्षा कराई है, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। और देखो, नौ दसवीं और ग्यारहवीं बारहवीं की जो रिजल्ट है आज बहुत संभव है कि जारी हो जाना चाहिए शाम तक, ठीक है। और TRE का जो फाइनल आंसर की आने के बाद छात्र बहुत ज़्यादा निराश है, आपको मालूम ही है। आपके भी अगर TRE का पेपर दिया है, आपको वन टू फाइव में पेपर दिया है, तो आपको मालूम है कि सबके नंबर लगभग घटे हैं और 90% लोग ऐसे हैं जिनके नंबर घटे हैं। 10% ऐसे मान सकते हो लोग जिनके नंबर बड़े हैं या अपरिवर्तित रहे हैं, ऐसे लोग हैं। 90% बहुत बड़ा चंक होता है। इससे जो परसेंटेज है, मतलब जो cut-off है, वो निश्चित तौर पर ये आपको घटता हुआ दिखाई देगा, बढ़ेगा नहीं किसी कीमत पर। दूसरा साथियों, BPSC साहब के जो चेयरमैन हैं, उन्होंने बोला है कि उनका एक बयान बहुत तैर रहा है कि इसकी आंसर की एक बार दोबारा से जारी हो सकती है। अब देखो, होगी नहीं होगी वो अलग चीज़ है, क्योंकि ये फाइनल आंसर की है, इसके बाद मुझे नहीं लगता कोई आंसर की जारी होनी चाहिए। लेकिन उनके अकॉर्डिंग दोबारा से इनकी जो मतलब किसी क्वेश्चन पे अगर दिक्कत है तो उसको दोबारा से चैलेंज आप कर सकते हो, इस प्रकार से बताया है। तो मैंने बता दिया कि 90% लोग, पूरे चर्चा करूंगा डिटेल में साथियों, और ये भी बता दूंगा 100% आपको इतने नंबर आ रहे हैं तो आप सिलेक्शन से हैं, सिलेक्शन में, और इतने नंबर नहीं आ रहे तो आप सिलेक्शन से बाहर हैं। और साथियों 10% लोग मैंने बता दिया, 10% स्टूडेंट ही ऐसे हैं जिनके marks या तो बड़े हैं या तो उसके बराबर ही रहे, अपरिवर्तित रहे, ठीक है। तो इस प्रकार से रहा है। अब देखो, जो मैं cut-off बताऊंगा आपको, ये cut-off 99.99% accurate होगी, क्योंकि आपको वैसे ही मालूम है इसमें बहुत ज़्यादा cut-off जाने वाला नहीं है, ठीक है। और दोनों कैटेगरी देखो, Deled के और B.Ed के साथ cut-off बताऊंगा कि कितना रहेगा। अगर B.Ed शामिल होता है, 20 तारीख को सब स्पष्ट हो जाना है, 20 अक्टूबर को, तो अगर B.Ed शामिल रहेगा तो कितना cut-off रहेगा, और सिर्फ और सिर्फ Deled होगा तो कितना cut-off रहेगा। और अदर स्टेट के लिए कोई भी कैटेगरी हो, जनरल में आओगे सारे के सारे, अदर स्टेट के लिए accurate cut-off कितना रहेगा। तो एक एक करके मेल और फीमेल की अलग अलग बात करेंगे, प्रत्येक कैटेगरी की बात करेंगे कितना कितना cut-off जाएगा। तो आओ शुरू करते हैं, हर कैटेगरी की बताऊंगा, और इस वीडियो को बड़ा ध्यान से सुनना देखना साथियों, और चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना, ठीक है साथियों। आओ देखते हैं। देखो साथियों, थोड़ा सा चीज़ समझा देता हूँ आपको मैं। अब TRE के बारे में हम बात कर रहे हैं। अब देखो, फाइनल आंसर की तो आपकी जारी हो चुकी है, इसमें कोई बात नहीं है। और एक बार क्या फाइनल आंसर की और आएगी, मैंने बता दिया। अगर ये आयोग चाहेगा, क्योंकि इतने बदलाव, इतनी तब्दीली हुई है इसके notification में, इसका कोई जवाब नहीं है TRE की में। अब मेल वर्ग में बात करते हैं तो इसमें छः प्रश्नों पर बदलाव किया गया। आपको मालूम है छः प्रश्नों के बदलाव किए गए हैं फर्स्ट पेपर वाले, मेल वाले में। अब देखो 90% लोग, मैंने बता दिया अभी 90% लोगों के marks कम हुए हैं, और वो 10% ही लोग मात्र ऐसे हैं जिनके marks या तो बढ़े हैं या अपरिवर्तित रहे हैं, इसमें कोई वो नहीं है जो मैंने बता दिया। अब बात करेंगे किस कैटेगरी में कितनी कट ऑफ आपको देखने को मिल सकती है, ठीक है। तो साथियों कैटेगरी मैंने सब लिख दी है, टोटल जितनी भी कैटेगरी है सारी की सारी, और सिर्फ और सिर्फ अगर डीएलएड है तो, और B.Ed और डीएलएड है तो 20 तारीख को सब कुछ क्लियर हो जाएगा आपको। अब देखो जनरल में और अदर स्टेट के जितने भी साथी हैं हमारे, या तो जनरल के हैं या अदर स्टेट के, वो भी जनरल काउंट होंगे। तो अगर उनके 55 नंबर बन रहे हैं तो आप ये मान लो एकदम आप सेफ हो, इससे ज़्यादा cut-off नहीं जाएगी, क्योंकि रीज़न ये है कि इसमें नंबर 2 3 1 सबका घट गया है, 90% लोगों के घटे हैं तो चंक में घट गया तो cut-off कम जाएगी। और अगर आप दोनों में सम्मिलित हैं, जैसे B.Ed सम्मिलित होता है, तब भी इकसठ से ज़्यादा cut-off नहीं जाएगी, ठीक है साथियों। 61 मैक्सिमम cut-off हो सकती है, इससे ज़्यादा cut-off नहीं जाएगी। ओबीसी की बात करें तो 50 नंबर पे, और अगर B.Ed शामिल होता है तो 57 मैक्सिमम, मैक्सिमम बता रहा हूँ, मिनिमम नहीं बता रहा हूँ मैं। अगला देखो ईबीसी, इसमें कैटेगरी होती है बिहार में ईबीसी, तो इसमें 44 नंबर और मैक्सिमम अगर B.Ed शामिल होता है तो इक्यावन नंबर। एससी अगर सिर्फ डीएलएड का तो 38 नंबर, अगर B.Ed शामिल होता है तो 45 नंबर पे आपकी cut-off लगेगी। एसटी के लिए 35 नंबर और जब डीएल B.Ed शामिल हो जाएगा तो 40 नंबर पे इसकी cut-off लग सकती है। और तुम्हारा ईडब्ल्यूएस, साथियों ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में थोड़ी सी cut-off हल्की सी हाई देखने को मिलेगी। तो ये मान लो कि अगर सिर्फ डीएलएड के लिए है तो आपके 39 नंबर हैं, बिल्कुल सेफ हो आप। अगर आपको B.Ed शामिल होगा तो आपका 45 से लेकर 50 नंबर तक cut-off रहेगी आपकी, इससे कम cut-off नहीं रहने वाली है, ठीक है। अगला देखते हैं पीएच कैटेगरी, फिजिकल जो हैंडीकैप है उनके 33 नंबर पर cut-off हो जाएगी और मैक्सिमम B.Ed के बाद 38 नंबर पर। और फ्रीडम फाइटर के लिए 30 नंबर पर cut-off डीएलएड के लिए, और अगर B.Ed शामिल होता है तो 35 नंबर। तो ये मेल कैटेगरी की जितनी भी कैटेगरी है सब कैटेगरियों को मैंने बता दिया, इतनी cut-off आपकी रहने वाली है। अब फीमेल कैटेगरी की बात करेंगे और उसमें कितने प्रश्नों पर तब्दीली हुई है उसके बारे में हम बात करेंगे। देखो साथियों अब फीमेल कैटेगरी की बात करेंगे, आंसर की तो आउट हो ही चुकी है, आपको मालूम ही है। अब इसमें अब देखो इसमें जो फीमेल हैं उनके 3 नंबरों के बदलाव किए गए हैं, और एक सही बात तो या सही कह लो या गलत कह लो, सारे तीनों प्रश्नों पर ऑप्शन डी लगाया गया है। तो इसमें मेल से भी ज़्यादा नुकसान, 3 प्रश्नों के होने के बावजूद भी मेल से ज़्यादा नुकसान फीमेल को हुआ है। देखना आप फीमेल के नंबर सबके ही घट गए, लगभग ये मान लो कि 50-50% कह सकते हो कि इसमें नंबर घट गए। डी ने जिसका लगाया हुआ डी में तो उसका तो सही है, लेकिन तीनों प्रश्नों पर डी ऑप्शन का के चक्कर में नंबर ज़्यादा घटे हैं लोगों के, ठीक है। तो अब वो छोड़ दो। आप देखो बात करें साथियों, जैसे जनरल की और अदर स्टेट की जो फीमेल हैं उनके नंबर कितने होने चाहिए। केवल डीएलएड की बात करूंगा, इसमें B.Ed की बात नहीं कर रहा हूं। केवल डीएलएड के लिए 47 नंबर होंगे, आपकी निश्चित श्योर जॉब हो जाएगी। अगर आप B.Ed को शामिल करेंगे और अदर स्टेट के भी इसमें हो जाएंगे तो लास्ट तक 54 नंबर हैं तो आपका final cut-off हो जाएगा, जॉब हो जाएगी आपकी, ठीक।
और साथियों और बात करते हैं आपके ओबीसी की। अब देखो ओबीसी कैटेगरी महिला के लिए चवालीस नंबर ओनली डीएलएड और इक्यावन नंबर B.Ed के साथ, ठीक। ईबीसी के लिए अड़तीस नंबर और डीएल B.Ed के साथ पैंतालीस नंबर। मैंने मैक्सिमम बता रहा हूँ, मिनिमम का छोड़ दे रहा हूँ। एससी के लिए थर्टी थ्री नंबर और मैक्सिमम B.Ed के साथ थर्टी नाइन नंबर, और एसटी के लिए ट्वेंटी एट नंबर और अगर B.Ed शामिल होता है तो थर्टी फाइव नंबर, ठीक। आगे देखते हैं, आगे दो तीन कैटेगरी और बची हुई है आपकी। एक तो सबसे इंपॉर्टेंट होती है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी। तो ईडब्ल्यूएस में थर्टी नाइन नंबर बी सिर्फ डीएलएड और बीटीसी वालों के लिए। अगर आपका B.Ed शामिल होता है तो 45 marks आपके होने चाहिए, आपको जॉब मिल जाएगी। अब साथ ही पीएच की बात करें तो 30 नंबर और आ मैक्सिमम अगर B.Ed शामिल होता है तो 35 marks. Freedom fighter 27 number, अगर B.Ed शामिल होता है तो 32 नंबर। और साथियों मैंने एक एक कैटेगरी के बारे में सारी बता दी। अगर इतने नंबर बन रहे हैं तो ये निश्चित तौर पे मान लीजिए आपकी दिवाली इस बार हैप्पी वाली होने वाली है। रीज़न क्या है, दीपावली से पहले आपको हर हाल में जॉब मिलने वाली है, इसमें कोई दोहरा नहीं है। और TRE का जो रिजल्ट है वो 20 के बाद आएगा, 20 से पहले आने के कोई चांस नहीं है। हाँ, 9, 10 और 11, 12 का रिजल्ट आज आ जाएगा, शाम तक इंतजार करना पड़ेगा आपको। और उसकी अच्छी बात यह है आने की कि आपको ये जो रिजल्ट आ जाएंगे 9, 10, 11, 12 के, तो जो छात्रों ने PRT भी दिया है, TRE भी दिया है, तो वो छात्र वहाँ से छट जाएंगे, तो अच्छी बात है। ठीक है साथियों, तो इतने marks बन रहे हैं तो आप बिल्कुल निश्चिंत हो जाइए और इससे ज़्यादा cut-off आपकी अब नहीं रहने वाली है। ठीक है, और B.Ed का जो मसला है वो 20 तारीख को सुलझेगा कि क्या होता है क्या नहीं होता है, वो तो 20 तारीख को मालूम पड़ेगा। उसके बाद भी cut-off बहुत ज़्यादा हाईफाई नहीं जाएगी क्योंकि पेपर का लेवल जो था वो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट था। ठीक है साथियों, तो ये रहा वीडियो, और वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर कर दो साथियों, और चैनल को सब्सक्राइब करके ही रखो। ठीक है साथियों, बहुत बहुत।